IIT Kanpur का ये वीडियो आपने जरूर देखा होगा, जहां पर Cloud Seeding का सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट किया गया है। आज जानेंगे Cloud Seeding डिटेल में। सबसे पहले पानी इवेपोरेट होकर के ऊपर जाता है, ऊपर का टेम्परेचर कम रहता है, इस वजह से वहां पर water droplet and ice crystal generate होते हैं। ये वाटर ड्रॉपलेट आपस में मिलते जाते हैं और अपनी साइज बढ़ाते जाते हैं। जब ये ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तब नीचे गिरने लगते हैं और बारिश होती है। Cloud Seeding में सिल्वर आयोडाइड नाम के केमिकल को स्प्रे किया जाता है बादलों के ऊपर, जो कि इस कंडेंसेशन की प्रोसेस को फास्ट फॉरवर्ड कर देता है और कल होने वाली बारिश को आज कर देता है, या फिर पासिंग क्लाउड के थ्रू भी बारिश करवाई जा सकती है। लेकिन अगर कहीं बादल नहीं है तो बारिश नहीं करवा सकते। सो ये कोई प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्नोलॉजी तो नहीं है, लेकिन काफ़ी हद तक इसका भी यूज़ किया जा सकता है और इससे रिवर्स कहीं पे बारिश होने से रोकने के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हैं। I hope you found this video informative. Do like this video.